पुरुशोत्तम या अधिक मास का सनातन धर्व में बहुत महत्व होता है इस मास में भगवान विश्णू की पूजा अर्चना करने से सभी मनो कामनाएं पूर्ण होती है पुरुषय। तम मास में अगर भक्तगन पूरे मन से भगवान जिसनु-णरायन की आराधना करें तो उनके सभी मनूरत पूर्ण होते हैं इसी पुरुशोत्तम मास के महत्तम की कथा में अध्याय दो में हमने सुना कि सूत जी महराज मैमी शारण नतीर्थ में रिशी मुनियों और देव गणों को पुरुशोत्तम मास के महत्तम की कथा सुना रहे थे कि किस तरीके से देव रिशी नारत भगवान श्री हरी से पुरुशोत्तम भगवान की कथा सुनाने के लिए आगरहे करते हैं अब आगे की कथा सुनते हैं अध्याय तीन में सूत जी के पावन मुख से पावन कथा सुनते हुए रिशी बोले हे महाभाग नर के मित्र नारायन ने नारत जी से जो उत्तम वाक्य कहे कृपा करके हमें विस्तार से सुनाईए सूत जी बोले हे रिश्यू श्री नारायन भगवान ने नारत जी से जो सुन्दर वचन कहे विज जैसे मैंने सुने वैसे कहता हूँ आप एक आग्रचित होकर सुनों तब श्री हरी बोले हे नारत भगवान श्री कृष्ण ने राजा युधिष्टिर से जो कहा मैं वो तुम्हें कहता हूँ एक समय धार्मिक राजा युधिष्टिर छल के चहाने वाले दृत्राष्ट के दुष्ट पुत्रों से जुए में अपना सब कुछ हार गए सबके देखते देखते अगनी उत्पन्ना धर्म परायन द्रोपती के बालों को पकड़ कर दुष्ट दुष्शाशन उसे भरी कौरवों की सभा में खीच कर ले कर आया और खीचने के बाद वे उसके वस्त्र उतारने का प्रियास करने लगा तब भगवान श्री कृष्ट ने उसकी रक्षा की उसके बाद पांडव राज्ये को छोड़ कर काम्यक वन में चले गए वहां बहुत ही कलेश और दुख से युक्त वे वन के फलों को खाकर जीवन बिताने लगे जैसे जंगली हातियों के शरीर पर भाल होते हैं उसी प्रकार पांडवों के शरीर पर भी भाल हो गए थे और पांडव वनवासियों की भाती वन के फल खाकर अत्यंत दुख पाते हुए वहां अपना जीवन्यापन करने लगे देव की नंदन श्री कृष्ण भगवान उनको दुखी देखकर मुनियों सहित काम्यक वन में गए तब युदिष्टर, भीम, अर्जुन, श्री कृष्ण भगवान को देखकर मानो देहे में प्रान आ गए हो ऐसे छटपट उठे और प्रेम में लिप्त होकर बहुत ही प्यार से उनसे मिले एम नकुल और सहदेव ने भी शीगर ही उनके चरण कमलों को प्रणाम किया इसके बाद द्रौपदी धीरे धीरे आई और आलस से रहित होकर भगवान को शीज चुका कर नमस्कार करने लगी भगवान श्री कृष्ण ने उन दुखित पांडवों को म्रिग के चर्म के वस्र पहने हुए देखा पांडवों के समस्त शरीर में धूल लगी हुई थी रूखा हो गया था शरीर चारो तरफ पाल बिखरे हुए थे इसी प्रकार त्रौपदी का शरीर भी दुरलब हो गया था और वह दुखों से घिरी हुई ऐसा भगवान ने देखा इस तरह दुखित पांडवों को देखकर वे अत्यंत दुखी हुए और भक्तवत्सल भगवान ने द्रिष्ट राष्ट के पुत्रों को जला देने की इच्छा से उन पर क्रोध किया तब उनकी ब्रक्तियां तेड़ी हो गई आखे चड़ गई और करुणो महाकाल जैसा उनका मुख विक्राल हो गया मानो प्रियकाल की अगरी की लप्टें उठी हों दातों को पीसते हुए ऐसा प्रतीत होने लगा मानो तरलोकी को अभी भस्म कर देंगे जिस प्रकार सीता जी के वियोग से संत्रिप्त होकर श्री रामचंदर जी को रावन पर क्रोधाया था उसी प्रकार श्री कृष्न जी का स्वेरूप हो गया था भगवान को देखकर कापते हुए अर्जुन श्री कृष्न को प्रसन और शांत करने के लिए द्रौपदी धर्मराज और सभी लोगों ने अनुमोदित होकर शीगर ही हाथ जोड़कर उनकी स्तुती करने लगे अर्जुन बोले हे कृष्न हे जगननाथ हे जगत के नाथ हे नाथ मैं जगत से बाहर नहीं हूँ आप ही जगत की रक्षा करने वाले हैं हे प्रभू क्या मेरी रक्षा आप नहीं करेंगे जिसके त्रिष्टी तेडी करने मात्र से ब्रह्मा का भी पतन हो जाता है उसके कोप से क्या नहीं हो सकता यह कौन नहीं जानता है अधह हे जगत पते आप संगार करने वाले अपने क्रोध को त्यागिए आपके क्रोध से संसार में प्रलिय हो जाएगी आप सभी तत्वों के ग्याता और सब कारणों के कारण स्वरूप वेद वेदांग के बीज के भी बीज इश्वर श्रीक्रेशन मैं आपको नमश्कार करता हूँ आप ही चराचर जगत के उत्तपन करता सब मंगलों के मांगल्य बीज स्वरूप हैं सनातन हैं आप अपने रचे हुए विश्व का एक व्यक्ति के अपराद के कारण क्या नाश करोगे ऐसा कौन होगा जो केवल मच्छरों को भस्म करने के लिए अपने सारे घर को जला दे फिरपा करके अपने क्रोध को आप शान्त करे आपके क्रोध से संसार में प्रल्य हो जाएगी दूसरों की वीड़ता को मर्दन करने वाले अरजुन ने भगवान से इस प्रकार निवेदन कर प्रणाम किया इसके बाद सूच जी ने कहा अरजुन की ये बाते सुनकर श्री कृष्ण ने निकरोध की अगनी को शांत किया और स्वेंभी चंद्रमा की तरह शांत हो गए अब पांडवों ने श्री कृष्ण भगवान को शांत हुए देखकर सुख का अनुभव किया एम से प्रफुलित मुख को देखकर युदिश्टर आदी सभी ने श्री कृष्ण भगवान को प्रणाम किया और कंदमूल और अन्य जंगली फलो आदी से उनकी पूझा की श्री नरायन बोले दीन बंदू भक्त वत्सल श्री कृष्ण भगवान को प्रसन जान प्रेम मगन हो सिर जुका कर हाथ जोड़कर अर्जुन ने बार बार प्रणाम किया और भगवान से उन्ही प्रशनों के विशय में पूझा जिन प्रशनों को आपने मुझे से पूझा है इस प्रकार अर्जुन का प्रशन सुनकर शण मात्र मन में सोचकर अपने प्रिये पांडवों को और वृत धारण करने वाली द्रोपदी को आश्वाशन देते हुए वक्ताओं में श्रेष्ट श्री कृष्ण पांडवों के हितकर वचन बोले इमहाभाग हे शत्रूओं के लिए अजे मेरा उत्तर सुनू तुमने ऐसा अपूर्व प्रश्ण किया है जिसका उत्तर देने में जे अधिक उत्सा नहीं हो रहा है यद भी इस प्रश्ण का उत्तर गूर से भी गूर है और रिश्यों को भी अगम्य है तब भी हे प्रिय अर्जुन मैं तुम्हारी मित्तरता और भक्ती के कारणवश आवश्य बतलाऊंगा पांडवो इस प्रश्ण का उत्तर बहुत कठिन है अते तुम ध्यान से और क्रम से सुनो चैत्र आदी जो बारे महिने हैं शुक्ल और कृष्ण पक्ष पड़ियां प्रहर त्रिपहर छे रित्में मुहूर्त दक्षिनायन और उत्रायन वर्ष चारों योग इसी प्रकार परार्ध तक जो काल है यह सब और नदी, समुंद्र, तलाब, कुवे, बावडी, लता, ओशुदियों, व्रिक्ष, बास आदी पेड, वन की ओशुदियां, नगर, काउं, परवत, पुरी यह सब मूर्ती वाले हैं और अपने गुणों से पूजे जाते हैं इन में कोई भी ऐसा अदबुत व्यक्ति नहीं है जो की अपने अधिश्टाता देवता के बिना रहता हो इस सब अपने अपने समय पर पूजे जाने पर फल्दाता होते हैं अपने अपने स्वामी के संयोग के माध्यम से वे सभी सौभाग्यशाली हैं हे अरजुन कदाचित उस समय अधिमास आया दैत्य के पतन के लिए ब्रह्मा जी ने अधिक मास को उत्पन किया था उसको सब लोग ऐ सहाय, निंदित, ऐ पूज्य, मलमास, रवी संक्रान्ती से वर्जित ऐसा कहते थे अतै सभी लोग बोले कि यह पूजने योग्य नहीं है यह मलमास छूने योग्य भी नहीं है और नहीं शुपकारियों के लिए अच्छा है लोगों के मुख से इस प्रकार के वचनों को सुनकर फेह मलमास, प्रभाव रहित, दुख से घिरा हुआ, अती खिन्न और चिंता से ग्रस्त होकर व्यतित हिर्द्य से मरनासन्न की तरह हो गया फिर यह धहर्य ध्यारन करके मेरी शरण में आया, वेकुंठ में जहां मैं रहता था, वहां पहुँचा उस समय अंतर ग्रह में गया हुआ, वेह मुझको विनीत भाव में दिखाई दिया अमुल्य रतनों से जड़ित स्वन के आसन पर बैठा हुआ, मुझे देखकर वेह दंडवत करके नियमित होकर, हात जोड़कर, नेत्रों में आसुओं को छोड़ता हुआ, धहर्य धारन कर, गदगद वानी से प्रार्थना करने लगा इतना कहेकर सूत जी बोले, इतनी कता कहेकर भगवान नरायन चुप हो गए, इस प्रकार श्री नरायन के मुख से कता सुन, भगतों के उपर दया करने वाले नारदमुनी पुन हैं, भगवान नरायन को बोले प्रभू, इस प्रकार अपनी पून कला से विराजमान, भगवान विश्नु के निर्मल भवन में जाकर, भगती द्वारा मिलने वाले, जगत के पापों को दूर करने वाले, योगियों को भी शीगर ने मिलने वाले, जगत को अबैदान प्रदान करने वाले, ब्रहम मुकुंद जहां पर थे, उनके चरण कमलोकी शरण में आया हुआ अधिकमास, इसके बाद क्या बोला? इतीश्री, ब्रहम नारदिये पुराणे, पुरोशुत्तम्मासे, अधिकमासे, बैकुंठ पदारपन नामक, तिर्तिया ध्याय समाप्थ हुआ उम्नमो भगवते वासुदेवाए